हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको गोपी ड्रेस के साथ की टॉप बनाना बता रही हूँ। लहंगा की वीडियो मैंने पहले से अपलोड कर रखी है। तो यहाँ पे हमने टॉप के लिए ये फैब्रिक ली है। फैब्रिक को मैंने पहले एक बार फोल्ड किया है, फिर मैंने इसे दोबारा से फोल्ड कर रही हूँ। लाइनिंग की लेंथ मैंने 19 इंच ली है और लाइनिंग मैं 18 इंच की तैयार करूँगी और मेन फैब्रिक में हम आपको लेंथ बताएँगे। तो लेंथ मैंने इसकी टोटल 19 इंच ली है। अब हम वन साइड की तरफ़ इंची टेप रखेंगे और शोल्डर मैं यहाँ पे साढ़े छः इंच ले रही हूँ। जो भी शोल्डर हो, आप उसका हाफ़ रखें क्योंकि फैब्रिक हमारी एक बार फुल है। आर्म होल्स की लेंथ मैं सात इंच ले रही हूँ। सात इंच तक लाइन ड्रॉ करेंगे। इस लाइन को हमें खुली साइड की तरफ़ ड्रॉ करना है। यहाँ पे हमें चौड़ाई का फोर्थ भाग लेना है। चौड़ाई है चालीस इंच, फोर्थ हुआ दस इंच, दो इंच फैब्रिक हम यहाँ पे मार्जिन के लिए ऐड कर रहे हैं। आर्म होल से हम एक मार्क करेंगे सात इंच पर कमर की ड्राफ्टिंग के लिए। कमर साइज़ है छत्तीस इंच, फोर्थ हुआ नौ इंच। तो यहाँ पे हम नौ इंच पे मार्क करेंगे और दो इंच फैब्रिक यहाँ पे हम मार्जिन के लिए ऐड कर रहे हैं। अब हमें दोनों मार्कों को मिलाना है और लाइन ड्रॉ करनी है। इसके बाद यहाँ पे जो हम मेज़रमेंट रखेंगे वो हम हिप मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग रखेंगे। हिप मेज़रमेंट है बयालीस इंच, फोर्थ हुआ साढ़े दस इंच और यहाँ पे हम एक एक इंच फैब्रिक हम मार्जिन के लिए ऐड कर रहे हैं और फिर हमें इस तरह से लाइन ड्रॉ करनी है। आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग के लिए आर्म होल्स की लेंथ जो भी हो सेंटर पे मार्क करें। यहाँ पे हम डेढ़ इंच पे तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे और गोलाई करेंगे। ये हमारे बैक आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग होती है। फिर हम गले की चौड़ाई रखेंगे। गले की चौड़ाई हम ढाई इंच ले रहे हैं। ढाई इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ पे हम फ्रंट गले की लेंथ सात इंच ले रहे हैं। ऐसे हमें बॉक्स बनाना है और फिर हम जो फ्रंट गला रहेगा उसे वी शेप में रखेंगे। तो इस तरह से हमें तिरछी लाइन ड्रॉ करनी है ऐसे। और शोल्डर हम हाफ़ इंच डाउन रखेंगे। और फ्रंट आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग के लिए इस लाइन से हाफ़ इंच की दूरी पर हम दूसरी लाइन ड्रॉ करेंगे और फिर हम कटिंग करेंगे। पहले बैक आर्म होल्स की कटिंग करनी है, फिर हम इसे साइड से कट करेंगे और फिर एक पीस को हम अलग करेंगे, बैक पीस को। फ्रंट पीस को हमें अच्छे से फोल्ड करना है, फ्रंट फ्रंट गले की कटिंग करनी है और फ्रंट आर्म होल्स की कटिंग करनी है। तो ये हमारा फ्रंट पीस हो गया। अब हमें बैक पीस लेना है। बैक पीस के गले की कटिंग करेंगे। तो गले की जो चौड़ाई है वो तो हम ढाई इंच ही रखेंगे फ्रंट पीस के बराबर। लेंथ हमें छः इंच लेनी है और हाफ़ इंच पे गोलाई करेंगे और फिर हम कटिंग करेंगे।
तो टॉप पीस की कटिंग तो यहाँ पे हमने लाइनिंग में टॉप पीस की कटिंग की है। अब हमें मेन फैब्रिक लेनी है और इस फैब्रिक को हमें फुल लेयर में फोल्ड करना है। तो यहाँ पे हमने फैब्रिक को फुल लेयर में फोल्ड किया है। बैक पीस को हम इस तरह से रखेंगे। बंद बंद साइड की तरफ़ हम गले को रखेंगे और फिर हम सेम ड्राफ्टिंग करेंगे और ध्यान रखें इस पीस से हमने इस फैब्रिक की लेंथ अधिक ली है। यहाँ पे जो हमने इसकी लेंथ ली है वो मैंने तो वो मैंने ली है बाईस इंच। और ये जो हमारा टॉप पीस तैयार होगा, ये हमारा इक्कीस इंच का टॉप पीस तैयार करेंगे। तो हमें इस तरह से इसे रखना है और आप सेम ड्राफ्टिंग करें और कटिंग कर लें। गले को हम इस फैब्रिक में कट नहीं करेंगे। तो यहाँ पे हमने ये कटिंग कर ली है। तो इस तरह से हमने टू पीस कट किए हैं बैक पीस को रखने के बाद। और मैं यहाँ पे आपको बाजू की कटिंग करना बता रही हूँ। जो साइड से बची हुई फैब्रिक है, बाजू की कटिंग की मैंने बहुत सारी वीडियो चैनल पे अपलोड कर रखी है, आप वहाँ से देख सकती हैं। यहाँ पे मैं आपको, यहाँ पे मैं बाजू की कटिंग कर रही हूँ। इस तरह से हम खुली साइड की तरफ़ कटिंग करेंगे और फिर हमें इसे इसे, ऐसे तिरछा कट करना है। आप यदि बाजू की कटिंग अच्छे से सीखना चाहती हैं तो मेरे चैनल पे बहुत सारी वीडियो बाजू की कटिंग की है, आप वहाँ से देख सकती हैं। तो यहाँ पे मैंने ये बाजू की कटिंग की है। अब मैं आपको इसे सिलना बता रही हूँ। पहले हमें मेन फैब्रिक लेनी है, इस पीस को हमें सीधी तरह से रखना है, लाइनिंग वाला पीस लेना है और इस पीस को भी हमें सीधी तरह से रखेंगे और पहले आप लाइनिंग वाले पीस को बॉटम पार्ट से फोल्ड कर लें और फोल्ड करने के बाद अब हमें गले को पिन अप करना है और गले पर हम ये सिलाई लगाएँगे। तो ध्यान रखें जितनी फैब्रिक सिलाई में हमने शुरुआत में ली है उतनी ही हमें लास्ट तक रखनी है और ऐसे आप पूरे पीस में ये सिलाई लगा लें। तो यहाँ पे हमने गले पर ये सिलाई लगा ली है और फिर हम इस तरह से गले को कट करेंगे और फिर हमें इसमें छोटे छोटे कट लगाने हैं और कट लगाने के बाद इस पीस को हम ऐसे बैक साइड की तरफ़ फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर आप अच्छे से प्रेस कर लें ताकि दोनों पीस अच्छे से फिक्स हो जाएँ। और फिर हम आ शोल्डर से लेके आर्म होल्स और साइड में सिलाई लगाएँगे, जैसे हम ब्लाउज में इस तरह ऐड करते हैं। तो इस तरह से हमने एक पीस को तैयार कर लिया है, ऐसे ही आप दूसरे पीस को भी तैयार कर लें। एक पीस को हम सीधी तरफ़ से रखेंगे और दूसरे पीस को हमें उल्टी तरफ़ से रखना है। पहले आप शोल्डर पे सिलाई लगाएँ, फिर मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग दोनों साइडों में आप सिलाई लगा लें। पहले मैं शोल्डर पे सिलाई लगा रही हूँ हाफ़ इंच की दूरी पर और फिर हम मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग हमें साइड में सिलाई लगानी है। तो लाइनिंग तक हम इसमें सिलाई लगाएँगे और इसके बाद सेम ऐसे ही आप दूसरी तरफ़ भी सिलाई लगा लें। हमने शोल्डर की तरफ़ सिलाई लगाई है और मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग दोनों साइडों में सिलाई लगा ली है। इसके बाद जो ये हमने ये फैब्रिक छोड़ी है, इसे हम यहाँ पे फोल्ड करेंगे। जैसे हम कुर्ती में चाक फोल्ड करते हैं, सेम ऐसे ही हमें इसी साइड से और बॉटम पार्ट से फोल्ड करना है। ऐसे आप पूरे पीस को फोल्ड कर लें। बॉटम पार्ट की तरफ़ से हम सिर्फ़ इसे हाफ़ इंच ही फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने बॉटम पार्ट की तरफ़ से भी इसे फोल्ड कर लिया है। इसके बाद आप इसमें बाजू ऐड कर लें। तो टॉप पीस भी हमारा तैयार हो गया है। यदि फ्रेंड्स आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।